केज बावर्ची आज हम एक स्वेड़ीश बनाएंगे कद्दू की खीर शाधियों में जो बनाते हैं हैदरबादी स्पेशल कद्दू की खीर बनाएंगे की गिसावा कद्दू के छिल्के निकालेकी इसके अंदर के बींद आर के दे तरुसे घस कर में रख लिजीएंगे कपल कद्दू है घिसा हुआ 100 ग्राम शक्कर ले लिजिए यह खोवा है 100 ग्राम्स खोवा है वन टेबल स्पून कस्टर्ड पौडर है ड्राइफ्रूट ले लीजिए यह मैं काजू ले ली काजू ग्रेट करके और बादम भी ग्रेट करके ले ली एक चुटकी भर ग्रीन कलर है यह आपकी मर्जी है और हाफ टी स्पून इलाइचिक पौडर है अब कड्डू की खीर बनाने के लिए सबसे पहले हम दूद को गरम करने जुटे जब दूद गरम होने लग जाए उसी में शक्कर आयल करिए और उसे उसी तरिफे से पकने दीजिए जब तक दूद को अच्छी तरिफे से पकाईए जब तक यह शक्कर गुलने जाती जब अब एक दूसरे बड़े बावल में हम थोड़ा सा पानी आड़ कर लेंगे एक कप पानी और उसमें एक कटिकस के आवा करदू ग्रेट करदू डालेंगे और उसे 10 मिनिट तक इसी तरीखे से बॉल होने देखिए यह दूबल के थोड़ा गाड़ा हो चुका है अब हम इसमें खुआ आड़ करेंगे और कंटिनियूसली से 10 मिनिट तर चलाते रवे पकहेंगे देखिए दूद में खुआ अच्छी तरीखे से गुल चुका है अब हम इसमें राइटिका पाउड़ा आड़ करेंगे मिक्स कीजिए और एक कप में थोड़ा सा कच्छा दूद ले लीजिए और उसमें कस्टड पाउडर दाल के उसे अच्छी तरीखे से मिक्स कीजिए इसका अच्छा सा घूल बनाईए अब हम रिक्स क्या हुआ कस्टड दूद में आड़ कर देंगे और कंटिनियसली दूद में मिलाएंगे ताके इसमें लंप्स ना बने इसी तरीखे से उसे और फाइम मिनट्स पकाईए और अब हम इसमें ग्रीन कलर आड़ करेंगे अगर आप कलर मिलाना पसंद नहीं करते हैं तो आप्शनल है आपके मर्जिये स्किफ कर सकते हैं देखिए कद्दू की खीर अल्मूस्ट बन चुकी है अब आप स्टोक और करेंगे देखिए ये कद्दू कस के आवा कद्दू भी अच्छी तरीखे से गल चुका है स्टोक कीजिए और ये कद्दू को ठेंडा होने दीजिए अब देखिए ये कद्दू कस इस तरीखे से गल चुका है और ठंडा हो चुका है अब इसे हम एक कथोरी की मजद से थोड़ा सा मैश कर लेए इसे मैश कर लीजिए अब हम ये मैश की हुए कद्दू खीर में आड़ कर देंगे देखिए मजएदार कद्दू की खीर बनके रेडीव हो चुकी है इसे हम काजू और बादाम से गार्निश करेंगे और ठंडी बने के बार इसे सर्व करेंगे देखिए मजएदार कद्दू की खीर बनके रेडी हो चुकी है यह हद्रवादी शाद्य में बनने वाली कद्दू की खीर है फ्रेंड्स मेरे वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए कॉमेंट कीजिए और मेरे चानल का सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू